हेलो बच्चों, welcome to the online classes. कैसे हो आप सभी बच्चों? I hope कि आप अच्छे होंगे, है ना बच्चों? तो बच्चों, मैं अमित डांगी एक बार फिर से आपका गणित की ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत करता हूँ। तो बच्चों, आज हम आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा तीन की गणित। क्या पढ़ने जा रहे हैं बच्चों? कक्षा तीन की गणित। तो आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक, पेन, पेंसिल, रबड़ और शार्पनर सब लोग सब चीजें साथ में लेकर बैठनी है। और क्या करना है हमें, क्या करना है, इसको शुरू करना है, गणित पढ़ना शुरू करते हैं। तो बच्चों, हम पढ़ रहे थे अध्याय तीन, जिसका नाम था संख्या और संख्या प्रणाली। क्या नाम था बच्चों? संख्या और संख्या प्रणाली। थोड़ा सा रिवाइज करते हैं और पीछे चलते हैं। तो बच्चों, हमने क्या सीखा अभी तक? जैसे कि आप देख सकते हो, आपने सीखा कि चैप्टर का नाम है संख्या और संख्या प्रणाली। इसमें हमने क्या देखा, छोटी संख्या बड़ी संख्याओं को हमने क्या क्या बोलना सीखा, ठीक है। उसके बाद में हमने किस प्रकार से एक अंक की संख्या को हमने हम क्या कह सकते हैं, इकाई कह सकते हैं। दो अंक की संख्या को हम कह सकते हैं दहाई, तीन अंक की संख्या को कह सकते हैं सैकड़ा, और चार अंक की संख्या को कह सकते हैं हजार, और पांच अंक की संख्या होती है बच्चों उसे हम क्या कह सकते हैं, दस हजार कह सकते हैं। फिर हमने क्या किया बच्चों, उसके बाद में हमने उदाहरणों के माध्यम से बड़ा करना सीखा संख्याओं को। फिर हमने क्या किया, शब्दों को, शब्दों जो अंकों की संख्या थी उसको हमने शब्दों में लिखना सीखा। फिर हमने क्या किया, जो छोटी संख्या थी उसको बड़ा रूप में करना सीखा और जो बड़ी संख्या थी उसको छोटे रूप में करना सीखा। बच्चों, अभी तक हमने क्या सीखा, स्थानीय मान भी सीखा। स्थानीय मान क्या होता है बच्चों, संख्या पर निर्भर करता है कि कौन सी संख्या पर अंक है। मतलब आपको अंक दे सकता है और पूछ सकता है ये कौन से अंक पर है, तो आपको क्या करना है, उसका अंक बताना है। ठीक है बच्चों, अपने अभी हमने उदाहरण पांच तक देखे, आज हम शुरू करने जा रहे हैं उदाहरण छह। ठीक है बच्चों, तो आप क्या कर सकते हो, आप मेरे साथ में अपनी नोटबुक लेकर क्या करना है, आप सबको एकत्रित होकर क्या करना है, मन लगाकर आपको क्या करना है, मेरे साथ में गणित सीखना है। तो हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले संख्याओं को बोलना आना चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। तो दस हजार पे क्या है बच्चों, तिरसठ है बच्चों। तो हम कह सकते हैं तिरसठ हजार बयालीस, क्योंकि सैकड़े पर तो कोई संख्या नहीं है, जीरो है। तो हम क्या कह सकते हैं बच्चों, तिरसठ हजार बयालीस जितने भी सारी संख्या है इसके सभी अंकों का स्थानीय मान ज्ञात करना। हमें एक अंक का भी पूछ सकता है, दो अंकों का भी पूछ सकता है, सभी अंकों का स्थानीय मान ज्ञात करना है हमें। तो हमें क्या करना है बच्चों, सबसे पहले हमें यह ध्यान में होना चाहिए कि बच्चों अंक कौन से स्थान पर है। तो आप देख सकते हो, जैसे कि आप कह सकते हो जो दे दो दे रखा है बच्चों वो इकाई अंक पर है। क्या है, जो दो दे रखा है वो इकाई अंक पर है, और जो चार दे रखा है बच्चों वो क्या है, दहाई अंक पर है।
और तीसरे नंबर पर कौन सा है बच्चों? जीरो है। मतलब तीसरे अंक को क्या कह सकते हैं? सैकड़ा कह सकते हैं। और जो तीन लिखा है वो कौन से स्थान पर है? हजार पर है। और जो अंत में संख्या दे रखी है बच्चों छह, वो कौन से दस हजार पर है। तो हम क्या कह सकते हैं बच्चों, हमने किस तरीके से स्थानीय मान हमने सीखा, हम क्या कह सकते हैं, हम जब भी स्थानीय मान सीखते हैं या शुरू करते हैं तो इकाई अंक से शुरू करते हैं। किस तरह से शुरू करते हैं बच्चों? इकाई अंक से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इकाई अंक का मान दे रखा है दो। क्या दे रखा है? दो। और आपको क्या करना है? इकाई अंक का स्थानीय मान बताना है। तो क्या करना है? दो का स्थानीय मान क्या होता है? दो। तो बच्चों बात क्या होती है, दो का स्थानीय मान क्या है? दो। तो आप क्या कह सकते हो? दो। दो किस स्थान पर है? इकाई अंक पर है बच्चों। फिर क्या करना है? चार का स्थानीय मान बताना है। अब आपको ये बताना है कि चार का स्थानीय मान किसका मान बताना हमें? चार का स्थानीय मान। तो चार कौन से नंबर पर है बच्चों? चार दहाई पर है। तो सबसे पहले हम लिख सकते हैं चार। और बच्चों देखो दहाई में क्या होता है, दो संख्या होती है, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको दहाई बनाने के लिए एक जीरो लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इसको दहाई बना दिया और हमें क्या प्राप्त हुआ, चार का स्थानीय मान, है ना बच्चों। क्या करना है बच्चों, फिर क्या जीरो का स्थानीय मान क्या होता है, हमेशा जीरो ही होता है। क्या होता है, जीरो का स्थानीय मान जीरो ही होता है। फिर आपको क्या करना है, अगले अंक पर चलना है, तीन का स्थानीय मान बताना है। तीन कौन से नंबर पर है बच्चों, तीन मतलब हजार पर है। तो क्या करना है, हजार हम कैसे बना सकते हैं, चार अंकों की संख्या को हम हजार कह सकते हैं। तो क्या कर सकते हैं, तीन के पीछे हम तीन जीरो लगा सकते हैं। बच्चों इस प्रकार से भी हम देख सकते हैं, जितनी संख्या उसके पीछे उतने जीरो। सबसे पहले हमने दो का स्थानीय मान निकाला, तो देखो दो के पीछे कोई जीरो नहीं है, तो हम दो को उसी प्रकार से लिख सकते हैं। फिर आपने चार का स्थानीय मान निकाला, तो आप देख सकते हो चार के पीछे कितने अंक हैं, एक अंक है, तो आप क्या कर सकते हो, आपने एक जीरो लगाया। फिर जीरो का स्थानीय मान हमेशा जीरो होता है और आगे की संख्या दिखाई दे रही है तीन। कितनी संख्या दिखाई दे रही है, तीन। जैसे ही आपने तीन का स्थानीय मान निकाला और आपने देखा कि तीन के पीछे कितनी संख्या है, तीन संख्या है, तो आप कितने जीरो लगा सकते हो, तीन जीरो लगा सकते हो। फिर क्या करना है बच्चों, आपको छह का स्थानीय मान निकालना है। जैसे ही आपको छह का स्थानीय मान निकालना है, छह पर क्या है, साठ हजार। क्या है, छह पर कौन सी संख्या है, साठ हजार है। तो बच्चों आप क्या कर सकते हो, छह के पीछे कितने जीरो लगा सकते हो, जितनी संख्या उतने जीरो, चार जीरो लगाने पर हमें साठ हजार प्राप्त हो सकते हैं। इस प्रकार हमने संख्याओं का अलग अलग स्थानीय मान निकालना सीखा। देखो बच्चों याद रखने वाली बात यह है कि जीरो का स्थानीय मान हमेशा क्या है, जीरो ही होता है, चाहे वह किसी भी स्थान पर क्यों ना हो। चलते हैं इससे आगे, क्या करना है बच्चों, इससे आगे देखते हैं संख्या क्या दे रखी है, क्या बात हो रही है, पूर्ववर्ती और अनुवर्ती। क्या होता है पूर्ववर्ती और क्या होता है अनुवर्ती। दी गई संख्याओं से ठीक वाली संख्याओं को क्या कहते हैं, पूर्ववर्ती।
आपको कोई भी संख्या दे सकते हैं, उससे आगे वाली संख्या पूछ सकते हैं और उससे पीछे वाली संख्या पूछ सकते हैं। तो क्या बात कही है, दी गई संख्या के ठीक पहले वाली संख्या पूर्ववर्ती कहलाती है तथा दी गई संख्या के ठीक बाद वाली संख्या अनुवर्ती कहलाती है। क्या बात हुई बच्चों, कोई भी संख्या आपको दे दी और पूछते हैं आपको कि उस संख्या की पहले वाली संख्या कौन सी है, उसे हम कहेंगे पूर्ववर्ती। क्या कहेंगे? जो पहली वाली संख्या है वो है पूर्ववर्ती और जो पीछे वाली संख्या उस संख्या के बाद की कौन सी संख्या उसे हम कह सकते हैं अनुवर्ती। तो अभी आपको पता चल गया कौन सी संख्या अनुवर्ती होती है और कौन सी संख्या पुनर्-, पुनर्वर्ती होती है। तो देखो बच्चों, सबसे पहले हम इस प्रकार से ज्ञात कर सकते हैं। संख्या दे रखी है आपके सामने एक हजार अट्ठावन। कितनी संख्या दे रखी है बच्चों? एक हजार अट्ठावन संख्या दे रखी है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले पूर्ववर्ती। देखो बच्चों शब्दों में दे रखा है, पूर्व मतलब पहला। क्या दे रखा है बच्चों? पूर्व मतलब पहला। पहली बात हो रही है यहाँ पर, पूर्व मतलब पहले की बात हो रही है, पूर्ववर्ती मतलब पहली कौन सी संख्या आएगी। तो एक हजार अट्ठावन से पहले कौन सी संख्या आएगी? एक हजार सत्तावन ही आएगी। तो हम यहाँ इस प्रकार से क्या लिख सकते हैं, एक हजार सत्तावन लिख सकते हैं। तो बच्चों अभी हमारे पास पूर्ववर्ती की संख्या आ चुकी है। अब हमें क्या करना है, इस संख्या के आगे वाली संख्या बतानी है, जिसे हम क्या करते हैं, अनुवर्ती। अनुवर्ती मतलब अनु का मतलब आगे, मतलब आगे कौन सी संख्या आएगी। तो आप क्या कह सकते हो बच्चों, एक हजार अट्ठावन के अगली वाली संख्या एक हजार उनसठ होती है। कितनी होती है? एक हजार उनसठ होती है। तो इस प्रकार से हम संख्या को लिख सकते हैं। फिर संख्या दे रखी है बच्चों बारह सौ सैंतालीस। कितनी दे रखी है बच्चों? बारह सौ सैंतालीस से पहले वाली संख्या कौन सी आती है? पूर्ववर्ती बारह सौ छियालीस। कौन सी आती है बच्चों? बारह सौ छियालीस आती है। फिर आपको क्या करना है, इससे अनुवर्ती वाली संख्या बतानी है। आगे वाली संख्या बारह सौ सैंतालीस के बाद में आता है बारह सौ अड़तालीस। कौन सा आता है? बारह सौ अड़तालीस। ठीक है बच्चों, फिर आपके सामने संख्या दे रखी है पंद्रह सौ। कितनी संख्या दे रखी है? पंद्रह सौ। तो आप क्या कह सकते हो बच्चों, पंद्रह सौ से जो पहली संख्या है, ठीक छोटी वाली संख्या, वो कौन सी है? चौदह सौ निन्यानवे। कौन सी संख्या है? चौदह सौ निन्यानवे। और क्या कह सकते हैं, पंद्रह सौ से जस्ट बड़ी संख्या वो कौन सी है? पंद्रह सौ एक हो सकती है। आपको कोई भी डिजिट दे सकते हैं, अनजान से अचानक कोई भी डिजिट दे सकते हैं, कोई भी संख्या दे सकते हैं, किसी का भी मान पूछ सकते हैं कि इसकी पूर्ववर्ती संख्या कौन सी हो सकती है और अनुवर्ती संख्या कौन सी हो सकती है। तो बच्चों संख्या क्या दे रखी है बच्चों? सात हजार चार सौ तेईस। क्या दे रखा है बच्चों? सात हजार चार सौ तेईस से पहले वाली संख्या कौन सी है? तो आप कह सकते हो सात हजार चार सौ तेईस से पहले सात हजार चार सौ बाईस वाली संख्या आएगी। फिर आपको क्या करना है बच्चों, आपको बताना है इसके बाद वाली संख्या।
इसके बाद वाली संख्या क्या है? 7423 के बाद में 7424 आती है। फिर आपको क्या करना है? एक स्मरणीय बात, मतलब याद रखने वाली बात, दी गई संख्याओं में से एक घटाने पर कोई भी संख्या आपको दे सकते हैं, उसी संख्या में से कोई भी संख्या दो, उसमें एक घटाने पर आपको प्राप्त होती है पूर्व संख्या, पूर्ववर्ती संख्या। कौन सी? पूर्ववर्ती संख्या। और दी गई संख्या में से एक जोड़ने पर आपको अनुवर्ती संख्या प्राप्त हो जाती है। तो पता चल गया बच्चों क्या होता है अनुवर्ती और क्या होता है पूर्ववर्ती। चलते हैं थोड़ा सा इससे आगे। तो बच्चों अभी तक आपकी सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं। फिर अब हम सीखने जा रहे हैं बच्चों संख्याओं की तुलना करना। क्या करना? संख्याओं की तुलना करना। हम किस प्रकार से कह सकते हैं संख्या कैसी है, संख्या कौन सी बड़ी है, कौन सी छोटी है, क्या संख्या बराबर है, संख्या किस प्रकार की है, संख्या के प्रकार, हम संख्याओं की तुलना करके हम संख्या को बता सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलते हैं थोड़ा सा संख्या पर। संख्याओं की तुलना करने पर हम कहते हैं कि कौन सी संख्या बड़ी है अथवा कौन सी संख्या छोटी है। हम बिना तुलना किए तो हम बता नहीं सकते बच्चों कि कौन सी संख्या छोटी है और कौन सी संख्या बड़ी है। तो हमें क्या करना होगा? हमें संख्याओं की तुलना करनी होगी। क्या करनी होगी? तुलना करनी होगी। और तुलना करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? इन चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं? हम बता सकते हैं। क्या कर सकते हैं? ये जो चिन्ह दे रखा है इन तीन चिन्हों के माध्यम से प्रयोग करते हैं और उसकी तुलना करते हैं। तो क्या करना है बच्चों, आज हमने सीखा संख्याओं को विस्तारित करना सीखा। क्या सीखा? संख्याओं को विस्तारित करना सीखा। फिर क्या किया? संख्याओं के अनुवर्ती और पूर्ववर्ती कौन सी संख्या होती है वो सीखा, और संख्याओं की तुलना किस तरफ से होती है हमने वो सीखा। और हमने क्या सीखा बच्चों? संख्याओं की तुलना किस प्रकार से करते हैं? निम्नलिखित नियमों का प्रयोग करते हुए हम दो संख्याओं की तुलना हम आसानी से कर सकते हैं। जिस संख्या में ज्यादा अंक होते हैं वह सदैव बड़ी संख्या होती है। बच्चों आपको क्या करना है? नियम नंबर एक क्या करना है आपको ध्यान में रखना है। नियम है हमारे सामने, नियम नंबर एक क्या करना है? जिस संख्या में जितने ज्यादा अंक होते हैं वो संख्या हमेशा क्या होती है? बड़ी होती है। तो बच्चों आज की कक्षा में इतना ही, बाकी करेंगे कल। तब तक के लिए धन्यवाद।